नमस्कार दोस्तों, आप सबको स्वागत है Foujis Healthy Rosoi में। सर्दियों की मौसम जा रहे हैं और साथ में लेके जा रहे हैं बहुत सारे सब्जियाँ। आज हम बनाएँगे फ्रेंड्स, उसी सब्जियों की खास सब्जी है मटर से मटर पनीर। ढाबे रेस्टोरेंट स्टाइल मटर पनीर, यकीन मानिए फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी है। इसके लिए हम कढ़ाई में डालेंगे दो चम्मच तेल और एक चम्मच बटर। तेल और बटर गर्म होने के बाद इसमें हम डालेंगे रापली चप किए हुए दो बड़े साइज़ के प्याज, एक इंच अदरक और तीन से चार हरी मिर्च। इसको हम ज़्यादा नहीं भूनेंगे फ्रेंड्स, इसका कलर हम नहीं चेंज करेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे दो बड़े साइज़ के टमाटर जिसको हमने रापली चॉप कर लिए। इसको बस फ्रेंड्स सिक्सटी परसेंट तक कुक करना है, ज़्यादा कुक नहीं करेंगे। बस अच्छे से मिक्सी में पेस्ट हो जाए उसी टाइम हम इसको कुक करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको कुक करते टाइम टमाटर और प्याज से बहुत सारा पानी निकल आता है। तो इसी टाइम हम इसको अच्छे से पीस लेंगे फ्रेंड्स। पीस के हम एक कढ़ाई में डालेंगे। इसको हम फ्रेंड्स घी में बनाएँगे। अगर आप चाहते हैं तेल में भी बना सकते हैं, लेकिन घी में जो मटर पनीर का टेस्ट होता है ना, वो दुगना हो जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे दो चम्मच जो घी है वो कढ़ाई में डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले, जैसे कि तेज पत्ते और एक टुकड़ा दालचीनी का, और इसमें हम डालेंगे जैसे लौंग, काली मिर्च और जो हरी इलायची आता है उसको हम थोड़ा सा हमनदिस्ता में कूट के डालेंगे, जिससे क्या होगा, जो मटर पनीर की टेस्ट ना दुगना हो जाएगा, बहुत ही अच्छा होता है फ्रेंड्स। ये थोड़ा सा फ्राई होने के बाद जो हमने पेस्ट बना के रखे थे ना, इसी को हम कढ़ाई में डालेंगे फ्रेंड्स। इसमें हम कोई ड्राई फ्रूट्स वगैरह, फिर मलाई वगैरह ज्यादा नहीं डालेंगे। बाजार की चीजें घर में जो एक सामान रहता है ना, उसी के साथ बनाएँगे। तो देखिए फ्रेंड्स, कढ़ाई में बटर कितने अच्छे से भूंज रहा है। इसका कच्चापन दूर करने के लिए इसको हम बहुत अच्छे से पकाएँगे। फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा बेसिक मसाले, जैसे हम डालेंगे डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच हम डालेंगे हल्दी पाउडर। इस टाइम हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, जिससे कि मसाला जले ना और मसाला के अंदर जो कच्चापन है ना वो भी दूर हो जाए। तो फ्रेंड्स, जब तेल में खाना बनाते हैं ना, उस टाइम हम बीच बीच में थोड़ा सा पानी डालेंगे, जिससे क्या होगा, मसाला जलेगा भी नहीं और बहुत अच्छे से पक जाएगा। इसमें हम डालेंगे मटर। मटर मैंने पहले से ही उबाल के रख लिए।
अगर आप मटर को पहले से नहीं उबालेंगे तो ज़्यादा टाइम आपको मसाला को भूनना पड़ेगा मटर को उबालने के लिए और उसका अंदर, मटर का अंदर से वो सॉफ्टनेस नहीं आएगा। तो हमेशा मटर पनीर बनाने के टाइम आप थोड़ा सा तेल में फ्राई कर सकते हैं और सबसे ज़्यादा अच्छा है आप इसको बॉईल कीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मतलब जो मसाला है वो बहुत अच्छे से तैयार हो गया है और इसका अंदर मटर जाके एक मतलब गजब सा एक कारी बन गया है। इसमें हम डालेंगे कटी हुई पनीर। जो ये फ्रेश पनीर है, अगर आप दुकान से पनीर लेके आ रहे हैं फ्रेंड, उस पनीर में थोड़ा सा स्मेल आता है कभी कभी तो इस टाइम आप क्या कीजिएगा, पनीर को काट के गर्म पानी में नमक डाल के चार से पाँच मिनट रख के आप निकाल लीजिएगा। उससे क्या होगा, दुकान का पनीर में जो स्मेल आता है वो स्मेल खत्म हो जाएगा फ्रेंड्स। अगर आप चाहे तो इस पनीर को कढ़ाई में थोड़ा सा फ्राई कर सकता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी, क्योंकि पानी थो मतलब पनीर जो है वो कच्चा है। फिर इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक डाल के हम इसको ढक के चार से पाँच मिनट पकाएगा। उससे क्या होगा, पनीर का अंदर जो इतना मसाला का टेस्ट है ना, वो पनीर का मतलब रेसे रेसे में चला जाएगा और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मटर पनीर है वो ऑलमोस्ट हो गया है, कितना कलर बढ़िया है और इसका देखिए मतलब कितना क्रीमी टेक्सचर है ना फ्रेंड्स, कोई नहीं बोल सकता है कि बिना काजू, बिना कुछ मसाले का है। तो इस इसमें हम लास्ट में डालेंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी। कसूरी मेथी जो होता है ना, वो आपकी पनीर का सब्ज़ी को बहुत ही ज़्यादा टेस्टी कराता है और कसूरी मेथी का जो स्मेल है ना, वो बहुत ही टेस्टी है। इसलिए लास्ट में हम डालेंगे थोड़ा सा फ्रेश मलाई। ये मेरी घर की ताजी मलाई है। आपके पास मलाई नहीं है तो आप अमूल का फ्रेश cream यूज़ कीजिएगा, नहीं तो आप छोड़ दीजिएगा, ऐसे भी बहुत टेस्टी है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका कलर कितना मतलब गजब से आया है। फिर हम लास्ट में थोड़ा सा हरा धनिया और हरी मिर्ची के साथ गार्निश करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मटर पनीर कितना टेस्टी है, कितना मतलब सुंदर लग रहा है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.